हेलो एश्टूरेंस मौविकाश और मैं आप सभी का नॉलिज वीम यूटीब चैनल की एक नए वीडियो में पुने स्वागित करता हूँ एश्टूरेंस आज की वीडियो में मैं क्लास 12 के विद्यार्थियूं के लिए सामान हिंदी का अर्धवार्सिक प्रिछा 2022 का पेपर आपको शो करने वाला हूँ हरी संकर परशाई का निवन्द संग्रह है तो कौन से आपको चार विकल देग है सब्सक्राइब को चुनाओ करना है और इक्षिज मैं आपको और बताना चाहता हूँ इदि आप हिंदी गद्या हिंदी पद्य के अब्जेक्टिव केस्टन का तयारी करना चाहते हैं तो आपका गवला क्वेश्चन है आच्रट की सबयतार निवन्द के लेखक है तो कौन है आपको चार विकल पर सब्सक्राइब करना है इसके बाद आपका क्वेश्चन नमबर है हिंदी का प्रथम मौलुक को पन्यास कौन सा है बहुत ही सरल क्वेश्चन है और काफी इंपोर् बादर से समबसु दिखाई तएगा तो इसमेंद दूसरा का लाक वाला क्वेश्चन है भकति काल की रचना है तो कौन से है चार ःविकल पे सब्सक्राइब करना है इसके बाद आपका गवला क्वेश्चन है यहां पर देख सकते हैं प्रश्ण आपका पूछा गया है इसमें आथवा करके भी क्वेश्टिन दिया गया अगर आपको एक गद्यांस नहीं आ रहा है तो आप अथवाला गद्यांस जो है उसे पढ़ सकते हैं और पढ़ने के बाद नीचे यहां पर क्वेश्टिन पूछा गया है इनके उत्तर आप लिख सकते हैं इसके बाद आपका चौथा प्रश्ण प्रश्ण हो रहा है इसमें करा है कि दिये गए पद्यांस प्याधारित निम्रुकित प्रश्णों के उत्तर यहां पर आपको पद्यांस दिखाई दे रहा है इस पद्यांस को पढ़ना पढ़ने के बाद नीचे जो प्रश्ण पूछा गया है करके इनका उत्तर आप लिख सकते हैं तो मैं और आगे बढ़ूं से पहले आपको बताना चाहूंगा कि यदि आप जो है क्लास 12 इंगलिस ग्रामर या इंगलिस टेस्ट बुक का अची तरह प्रिप्रेशन करना चाहते हैं तो मारे चैनल के प्ले लिस्ट में जाकर चेक करें आपको इंगलिस का अच्छा प्रिप्रेशन क्लास 12 के लिए देखने को मिल जाएगा इसके वाद आपका क्वेश्चन निम लिखित में स किसी एक कवी का साहित्तिक परचा देते उनकी प्रमुक क्रितियों का उल्लेक कीजिए और इसमें भी सब्द सीमा असी सब्द है और इस टॉपिक को भी हमारे वेवसाइट नॉलेजविंग प्लस टॉट कॉम पे जाकर आप तयार कर सकते हैं लिंक वेडियों के डिस्विश इसका अपका question number 7 है रश्मी रतिक खंड कावे के अधार पर दूर्योधन का चित्रांकन कीजिए अथवा रश्मी रतिक खंड कावे की दित्ति सर्गे की कथावस्तु लिखिये तो इन सबका preparation है तो यहाँ पर आपको गध्यान से दिखाई दे रहा है अथवा करके दो गध आपको संदर्व के साथ हिंदी में जो है अनुबात करना है तो देख लिजे किस तरह से पूछा गया इस परशूप से नहीं दिख रहा है तो वेडियों के क्वाल्टी पढ़ा कर देखेगा ताकि अच्छे से आपको पिपर इस परश्ट हो जाए इसके वाद आपका देख सक अबरे या लोकतियां जो देखने को मिल रहा है तो इसमें से किसी एक का आपको अर्थ लेकर वाक्ति में प्रयोग करना है इन सब ग्रामर पोर्शन का जो प्रिप्रेशन है हमारे हमारे ब्योसाइड नौनेजविंट प्लस डॉट कॉम पर देखने को मिल जाकर एक बार जर करके आप पर देख सकते क्वेशन पूछा गया और सब के लिए विकल्प दिया गया है और इन सब का भी प्रिप्रेशन हमारे ब्योसाइड पर आवलेबल है जाकर आप देखें इसका आपका खवाला क्वेश्चन है दिये गए नम दिये गए निमन सब्दों के विभक्ति और वचं के विकल्प का चैन करना है आपको तो देख सकते हैं पहला दूसरा करके किस तरह से पूछा गया है इसके क्यारा वाला को तरेकर चैन करके लिखे तो सही अर्थ चैन करके आपको लिखना है और इसके बाद गवला क्रेशन है निमन सब्दों में से किसी एक सब्दका जो है चैन करना है और और इन सब्सक्राइब करें अब करके तीन क्वेशन पूछा गया है और देख सकते हैं आपका पहला रस से दूसरा अलंकार से तीसा चौपाई सोथा आतवाच छंद से अब करें आपको समाचार पत्र के लिए समाचार पत्र के संपादक के लिए आपको पत्र लिखना है तो यह है आपका पर अर्थवार्थिक परिश्या दो हजार बाईस का हिंदी का क्वेश्चन पेपर जिसने मैंने आपको शो किया वीडियो अगर पसंद आया तो बड़े को लाइक करें और इंग्लिस के अच्छी तरह आरी के लिए बोड़ी गाम के लिए हमारे इस चेल्लों को ज़रूर आप विजिट करके प्लेरिस्ट में चेक करें आपको इंग्लिस क्वेश्फन झाल झाल